नमस्कार आप देख रहे हैं जेनाई नियूज और मैं हूँ आपके साथ अनुश्का अगरवाल इस वक्की बड़ी खबर उतर प्रिदेश लखनव से आ रही है आपको बताएद योगी सरकार ने किया बड़ा एलान उतर प्रदेश में पिछले साल चैनीद किये गए 69,000 सिक्षकों के वेतन भुगदान को लेकर CM योगी आदित नात ने बेसिक सिक्षा विभाग के आधिकारियों को निर्देश दिये हैं जिसके बाद बेसिक सिक्षा विभाग 69,000 सिक्षक भड़ती में नव चैनीद सिक्षकों के ओफलाइन वेरिफिकेशन के पेज को हटाते हुए आदेश जारी करने जा रहा है करोना काल में बेसिक सिक्षकों को आर्थिक तंगी से ना जूजना पड़े इसलिए विभाग ने या बड़ा फैसला लिया है अब ऑनलाइन वेरिफिकेशन की जगा नव नियुक्त सिक्षकों को बीएसी कारियाले में शपत पत्र देना होगा बता दे कि 99,000 सिक्षक भर्ती की पहली काउंसलिंग 12 अक्टूबर 2020 को हुई थी जिसमें नियुक्त पत्र 17 अक्टूबर को मिला था वहीं दूसरी काउंसलिंग 2-4 दिसंबर 2020 को हुई थी जिसमें 5 दिसंबर को 9 चैनी सिक्षकों को नियुक्त पत्र मिला था ऐसे में वेरिफिकेशन में वर्ष 2003 के बाद का हाई स्कूल वा इंटरमीडियेट का डेटा तो ऑनलाइन है लेकिन पहले के वर्षों के लिए ऑनलाइन वेरिफिकेशन की विवस्ता है बेशिक सिक्षा विवाग ने या भी सपस्ट किया है कि शपत पत्र के बाद यदि कोई ट्रूटी वेरिफिकेशन में आती है तो विवाग FIR करने के साथ सिक्षिकों से वसूली भी कराएगा बेशिक सिक्षा विवाग के इस आदेश के बाद प्रदेश के करीब सत्तर हजार सिक्षिकों ने राहत की सास ली है बताने कि प्रदेश ने नफ चैनित सिक्षिकों की भरती के बाद से उन्हें सेलरी नहीं मिल पा रही थी इसकी तमाम बज़ाओं के साथ प्रमुक बज़